वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें Jansatta dot com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में और मैं हूँ कुमार संभव जैन। इस वक्त मैं आपके सामने हाजिर हूँ अब तक के कोरोना अपडेट्स के साथ। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या एक लाख सात हजार आठ सौ बीस हो गई है। आईसीएमआर ने बताया कि बुधवार सुबह नौ बजे तक देश में 25 लाख से ज्यादा लोगों के सैंपल टेस्ट हो चुके हैं। वहीं पिछले 24 घंटे में एक लाख आठ हजार एक सौ इक्कीस से ज्यादा टेस्ट किए गए। इस बीच दिल्ली में पिछले 24 घंटों के दौरान पाँच सौ चौंतीस नए केस सामने आए। इसके साथ ही राजधानी में कुल संक्रमितों की संख्या 11,000 से ज्यादा हो गई है। पिछले 24 घंटे के दौरान इन्फेक्शन के 6,141 मामले सामने आए तो 3,030 लोग ठीक भी हुए। ये संख्या एक दिन में सबसे ज्यादा है। इससे पहले एक दिन में सबसे ज्यादा पाँच हजार उनचास मरीज 17 मई को मिले थे। वहीं 20 मई को अकेले महाराष्ट्र में 2078 मरीज बढ़े। राज्य में लगातार चौथे दिन 2000 से ज्यादा रिपोर्ट पॉजिटिव आई हैं। इसके अलावा तमिलनाडु में छह सौ अट्ठासी, गुजरात में तीन सौ पचानवे, राजस्थान में तीन सौ अड़तीस, उत्तर प्रदेश में तीन सौ इक्कीस, मध्य प्रदेश में दो सौ उनतीस मरीज मिले हैं। ये आंकड़े कोविड नाइनटीन इंडिया डॉट ओ आर जी और राज्य सरकारों से मिली जानकारी के आधार पर हैं। इस बीच सिविल एविएशन मिनिस्टर Hardeep Puri ने बताया कि घरेलू उड़ानें 25 मई से शुरू होंगी। शुरुआत में कुछ ही उड़ानें संचालित होंगी। हम हालात का जायजा लेंगे, इसके बाद फ्लाइट्स बढ़ाई जा सकती हैं। सभी एयरपोर्ट्स और एयरलाइंस कंपनियों को 25 मई से ऑपरेशन शुरू करने के बारे में बताया गया है। आपको बता दें कि देश में इंटरनेशनल उड़ानें 23 मार्च से और घरेलू उड़ानें 25 मार्च से बंद हैं। सोशल डिस्टेंसिंग और फ्लाइट्स के किराए के सवाल पर Hardeep Puri ने बताया कि फ्लाइट्स में बीच की सीट खाली रखना ठीक नहीं है। अगर बीच की सीट खाली रखी जाती है तो भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो पाएगा। इसके बावजूद ऐसा किया जाता है तो टिकट के दाम 33% तक बढ़ जाएंगे।
That's not, that's not a viable option, because even if you keep the middle seat vacant, you will have a situation that the prescribed distance for social distancing is not followed. So, and therefore it's not viable. And if you were to do that, you would have to hi-, hike up the price of the airline ticket by 33%.
उधर स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि कोरोना से होने वाली मौतों के मामले में भारत की स्थिति दुनिया के बाकी देशों से काफी बेहतर है। स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने बताया कि भारत में कोरोना से मरने वालों की संख्या 0.2 व्यक्ति प्रति लाख व्यक्ति है, जबकि कोरोना प्रभावित करीब 9 से 10 देशों में 10 व्यक्ति प्रति लाख व्यक्ति है। उन्होंने बताया कि शुरुआत में हमारे यहाँ रिकवरी रेट 7.2% था, दूसरे लॉकडाउन के समय ये 11.42% हो गया, धीरे-धीरे ये 26.59% तक पहुंचा और अब ये रेट 39.62% हो गया है। यानी करीब 40% ऐसे लोग जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे वो अब बिल्कुल ठीक हो चुके हैं।
जब हमने लॉकडाउन स्टार्ट किया था तो हमारे यहाँ पर रिकवरी रेट अराउंड 7.1% था।
एफर्ट्स करते रहे, फोकस रहा कि हम कोशिश करें कि हम अर्ली केस आइडेंटिफिकेशन करें, उसके साथ ही जो हमारा क्लिनिकल मैनेजमेंट है, जो भी पॉजिटिव केस है उस पर हम एफर्ट करें। तो उसके तहत हमने देखा कि यह रिकवरी रेट बढ़ते हुए सेकंड लॉकडाउन जब हमारा शुरू हुआ तो 11.42% के करीब था, धीरे-धीरे बढ़ते हुए वह 26.59% हुआ और आज हम पाते हैं कि अराउंड 39.62% यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 40% लोग जो कि कोविड पॉजिटिव पाए गए वह रिकवर हो चुके हैं। इसके साथ ही एक और मुख्य अंश मैं आपकी दृष्टि में लाना चाहूँगा। इसके साथ ही अगर हम और डेटा को एनालाइज करें तो हम पाते हैं कि करीब जो हमारे यहाँ एक्टिव केसेस हैं करीब 61,000 केसेस, उसमें से भी केवल ऑक्सीजन सपोर्ट 2.94% केसेस को उसकी ज़रूरत है, वो ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड्स में अपना ट्रीटमेंट ले रहे हैं। करीब 3% केसेस आईसीयू रिलेटेड सपोर्ट है और उसके साथ ही करीब 0.45% केसेस वेंटिलेटर पर हैं। यह डेटा हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसके तहत हमें पता लगता है कि अर्ली आइडेंटिफिकेशन पर फोकस होने की वजह से, सर्वेलेंस पर फोकस होने की वजह से हम टाइमली आइडेंटिफिकेशन जो केसेस का कर पाते हैं, उससे हमारे देश में केसेस सीरियस केसेस में ना कन्वर्ट होते हुए हम रिलेटिवली अराउंड 6.39% ही ऐसी सिचुएशन पाते हैं कि जिसमें केसेस रिलेटिवली उनको एक हॉस्पिटल मैनेजमेंट की ज़रूरत है।
प्रवासियों के लिए उपलब्ध कराई गई बसों को लेकर यूपी सरकार और कांग्रेस के बीच शुरू हुआ सियासी घमासान थमने का नाम नहीं ले रहा है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने इस मुद्दे पर एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि यूपी सरकार पैदल चल रहे प्रवासी मजदूरों के लिए बसों का इस्तेमाल करना चाहती है तो कर सकती है। बसों में अपनी पार्टी के झंडे और स्टिकर लगाना चाहती है तो लगाए, लेकिन बसों को चलने की अनुमति दे दे। बसें अब भी बॉर्डर पर खड़ी हुई हैं, इनसे बयासी हजार लोग आसानी से अपने घर पहुंच सकते हैं। इस बीच दिल्ली गुरुग्राम बॉर्डर के पास बुधवार को जमकर हंगामा मचा। स्थानीय लोगों ने गुरुग्राम बॉर्डर पर पालम विहार के पास जमकर बवाल काटा। दरअसल यहां जमा लोग बॉर्डर पार करके गुरुग्राम आना चाहते थे, लेकिन पुलिस ने उन्हें बॉर्डर पर ही रोक दिया। इससे लोग भड़क गए और पुलिस पर हमला बोल दिया। आपको बता दें कि पुलिस और स्थानीय लोगों के बीच मारपीट का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। इस वीडियो में लोग पुलिस वालों पर पत्थर बरसा रहे हैं। अब हम पूरी दुनिया में कोरोना वायरस के हालात से रूबरू होते हैं। पूरी दुनिया में अब तक पचास लाख छह हजार छह सौ पचहत्तर लोग संक्रमित हैं, उन्नीस लाख तिहत्तर हजार आठ सौ पंद्रह लोग ठीक हुए हैं। मौतों का आंकड़ा तीन लाख पच्चीस हजार तीन सौ बीस हो गया है। सबसे ज्यादा संक्रमित देशों की सूची में रूस अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पर बना हुआ है। बुधवार को यहाँ संक्रमितों का आंकड़ा तीन लाख से ज्यादा हो गया। यहाँ अब तक दो हजार आठ सौ सैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। अगर अमेरिका की बात करें तो यहाँ पंद्रह लाख सत्तर हजार पाँच सौ तिरासी लोग इन्फेक्टेड हैं, वहीं तिरानवे हजार पाँच सौ तैंतीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं।
स्पेन में दो लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ तीन लोग कोरोना वायरस की चपेट में हैं। यहाँ सत्ताईस हज़ार सात सौ अठहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। ब्राज़ील में दो लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ पचासी लोग इन्फेक्टेड हैं। यहाँ सत्रह हज़ार नौ सौ तिरासी लोगों की ज़िंदगी कोरोना वायरस लील चुका है। ब्रिटेन में दो लाख अड़तालीस हज़ार आठ सौ अट्ठारह लोग कोरोना से संक्रमित हैं। यहाँ पैंतीस हज़ार तीन सौ इकतालीस लोगों की मौत हो गई है। इटली में दो लाख छब्बीस हज़ार छः सौ निन्यानवे लोग इन्फेक्टेड हैं, जबकि बत्तीस हज़ार एक सौ उनहत्तर लोगों की मौत हो चुकी है। फ्रांस में एक लाख अस्सी हज़ार आठ सौ नौ लोग खौफनाक कोरोना वायरस से जूझ रहे हैं। वहीं अट्ठाईस हज़ार बाईस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। अब हम बात करते हैं जर्मनी की, तो जर्मनी में एक लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ सत्ताईस लोग इन्फेक्टेड हैं। यहाँ आठ हज़ार एक सौ तिरानवे लोगों की मौत हो चुकी है। तुर्की में संक्रमितों का आंकड़ा एक लाख इक्यावन हज़ार छः सौ पंद्रह तक पहुँच चुका है। यहाँ चार हज़ार एक सौ निन्यानवे लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। ईरान में एक लाख चौबीस हज़ार छः सौ तीन मरीज कोरोना संक्रमित हैं। यहाँ सात हज़ार एक सौ उन्नीस लोगों की मौत हो चुकी है। ये थे अब तक के Corona Updates. कोरोना के बारे में और भी जानकारी पाने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ।